हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समीर गहलोत, thetubeguru में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पार्ट में हम LCM पर बेस्ड Standard Questions को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अब Standard Questions का मतलब क्या है? ऐसे क्वेश्चंस जो एक फिक्स फॉर्मेट में पूछे जाते हैं। और जो व्यूअर्स फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल पर हैं उनको मैं बताना चाहूँगा, आप यहाँ पर क्लिक करके हमारे जो प्रीवियस videos हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रीजनिंग से जुड़े हुए वो देख सकते हैं। जिन व्यूअर्स ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी नया वीडियो जब हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाए। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास HCF and LCM से part 3 standard questions based on LCM। तो फर्स्ट फॉर्मेट देखिए, the least number which when divided by x, y and z leaves the same remainder k in each case is given by LCM of x, y, z plus k। तो जब भी किसी लीस्ट नंबर के लिए हमसे पूछा जाए जो कि डिवाइड किया गया है किन्हीं तीन नंबर्स से, ठीक है, उन तीन नंबर से डिवाइड करने पर एक सेम रिमाइंडर बचता है, उस केस में लीस्ट नंबर क्या होगा? उन तीनों ही नंबर्स का LCM और उसमें हम जो भी LCM आएगा तीनों ही नंबर्स का, उसमें हम उस रिमाइंडर को ऐड कर देंगे तो वो लीस्ट नंबर हमें मिल जाएगा। और इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। Find the least number which when divided by 24, 30 and 54 leaves 5 as remainder in each case. तो यहाँ पर लीस्ट नंबर के लिए पूछा गया है जो कि डिवाइड होगा 24, 30 और 54 से, तो 5 एज ए रिमाइंडर छोड़ेगा, ठीक है। अगर उस नंबर को हम 24, 30 और 54 से डिवाइड करते हैं तो हमें 5 जो है रिमाइंडर के तौर पर मिलेगा। तो इसी तरीके से एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा बिल्कुल इसी तरह के फॉर्मेट में। तो हम फाइंड आउट करने के लिए उस लीस्ट नंबर को क्या करेंगे, पहले हमें LCM फाइंड आउट करना पड़ेगा इन तीनों ही वैल्यूज़ का, और उसमें अगर हम 5 ऐड कर देंगे तो वो लीस्ट नंबर हमें मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमें LCM फाइंड आउट करना है 24, 30 और 54 का। और LCM फाइंड आउट करने के दो मेथड मैंने आपको बताए थे। एक तो फैक्टराइज आप करके वैल्यूज़ को LCM फाइंड आउट कर सकते हो और दूसरा डिवीजन मेथड। तो पहले फैक्टराइज हम देख लेते हैं किस तरह से हम इन वैल्यूज़ को फैक्टराइज करेंगे। 24 को हम लिख सकते हैं 2 raise to the power 3 into 3, ठीक है, 8 इंटू 3 24 हो जाता है। अब 30 को हम फैक्टराइज करें तो क्या लिख सकते हैं, 2 into three into five, ठीक है। अ, इनकी जो पावर है एक तरह से वन है, हम ना लिखें तो समझ सकते हैं कि पावर जो है वो वन है। 54 को फैक्टराइज हम करें तो क्या लिखेंगे, two into three raise to the power three, ठीक है। ट्वेंटी सेवन इंटू टू कितना हो जाता है, 54 हो जाता है। तो यहाँ पर LCM क्या हो जाएगा भाई, जो भी बेस है उनकी हाईएस्ट पावर को हमें लेना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर टू के लिए हाईएस्ट पावर क्या है, थ्री, थ्री के लिए हाईएस्ट पावर क्या है, थ्री, और फाइव यहाँ पर एक ही है, ठीक है, पावर जो है हाईएस्ट वन है, तो यहाँ पर फाइव हम लेंगे। तो LCM क्या हो जाएगा इनका, देखिए two raise to the power three that means eight, three raise to the power three that means twenty seven और फाइव, ठीक है। एट इंटू फाइव फोर्टी होता है और ट्वेंटी सेवन इंटू फोर्टी हम करें तो वैल्यू हमें मिलेगी वन थाउजेंड एट्टी। और आप इस तरह से सोल्व ना करना चाहें तो डिवीजन मेथड को भी आप अप्लाई कर सकते हैं। क्या करना पड़ेगा, तीनों ही वैल्यूज़ को हमें लिखना है, twenty four, thirty, fifty four. Two से हम डिवाइड करें, ट्वेंटी फोर डिवाइड होगा ट्वेल्व टाइम, थर्टी डिवाइड होगा फिफ्टीन टाइम, फिफ्टी फोर डिवाइड होगा ट्वेंटी सेवन टाइम। अब थ्री से अगर हम डिवाइड करें तो ट्वेल्व डिवाइड होगा फोर टाइम, फिफ्टीन डिवाइड होगा फाइव टाइम और ट्वेंटी सेवन डिवाइड होगा नाइन टाइम, ठीक है। आगे भी यही प्रोसेस चलता जाएगा, जैसे टू से आप डिवाइड करें तो फोर डिवाइड हो जाएगा टू टाइम, ठीक है। नीचे आप टू लिख देंगे, बाकी वैल्यू जो है वैसी ही रहेंगी। उसके बाद में वापस से आप टू लेंगे, देन फाइव, देन नाइन, ठीक है। तो एक्चुअल में आप मल्टीप्लाई इन्हीं वैल्यूज को करेंगे, टू से डिवाइड होगा टू बच जाएगा, देन उस वापस से आप टू लेंगे, ठीक है। तो एक्चुअली में आपको फोर से तो मल्टीप्लाई करना ही है, फाइव से मल्टीप्लाई करना है और नाइन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। नाइन से डायरेक्ट मल्टीप्लाई ना करके आप थ्री इंटू थ्री करेंगे, तो वैसा ना करके आप, अ, जैसे जैसे इस मेथड की प्रैक्टिस करेंगे आपको समझ में आना लग जाएगा कि आपको, अ, ये जो स्टेप्स आप फॉलो कर रहे हैं, इनको सोल्व कर रहे हैं, ये कहाँ तक आपको सोल्व करनी है, कहाँ पर आपको रुक जाना है अपने टाइम को बचाने के लिए। तो यहाँ पर एक्चुअली में हमें मल्टीप्लाई करना है two into three into four into five into nine, इनको मल्टीप्लाई हम करेंगे तब भी वैल्यू जो है हमें क्या मिलेगी, वन थाउजेंड एट्टी। तो इन तीनों ही नंबर का LCM हमें मिल चुका। अब लीस्ट नंबर हमें फाइंड आउट करना है, तो लीस्ट नंबर होगा क्या, इन तीनों ही नंबर्स का LCM और उसमें हमें ऐड करना है रिमाइंडर, ठीक है। हर एक केस में रिमाइंडर जो है सेम बचा, तो उसको हमें ऐड करना है, वैल्यू क्या आ जाएगी वन थाउजेंड एट्टी फाइव, ठीक है। तो ये वो लिस्ट नंबर होगा जिसको 24, 30 और 54 से डिवाइड हम करें तो हमें जो है 5 एज अ रिमाइंडर मिलेगा। तो क्वेश्चन ज़्यादा कठिन नहीं है, बस आपको क्वेश्चन का फॉर्मेट पहचानना है और उस फॉर्मेट के हिसाब से जो भी मेथड बनता है आंसर को फाइंड आउट करने के लिए उसको अप्लाई करना है। इजीली आप आंसर को फाइंड आउट कर पाओगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट फॉर्मेट की तरफ। The least number which when divided by x, y and z leaves the remainders a, b and c respectively is given by LCM of x, y and z minus k। जहां पर k जो है क्या है, x minus a equals to y minus b equals to z minus c। तो इस केस में भी हमें लीस्ट नंबर को फाइंड आउट करना होगा जो कि डिवाइडेड होगा किन्हीं तीन नंबर से, और उन तीन अलग-अलग नंबर से हमें अलग-अलग रिमाइंडर्स मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पर अगर हम x, y और z से डिवाइड करते हैं उस वैल्यू को, तो x से डिवाइड करने पर हमें रिमाइंडर a मिलेगा, y से डिवाइड करने पर रिमाइंडर b मिलेगा और z से डिवाइड करने पर रिमाइंडर c मिलेगा। तो उस लीस्ट नंबर को हम फाइंड आउट किस तरह के, अ, किस तरह से करेंगे, हमें पहले LCM फाइंड आउट करना पड़ेगा x, y और z वैल्यूज का, और उसमें से k को माइनस करना पड़ेगा। अब यहाँ पर k एक सेम रिमाइंडर नहीं है, ठीक है, यहाँ पर कंडीशन दी गई है। कंडीशन क्या है, k जो है x माइनस ए होगा, ठीक है, और वो इक्वल होगा y माइनस बी के और z माइनस सी के। ठीक है, तो यहाँ पर कंडीशन ये है कि x माइनस ए हम करें तो जो भी वैल्यू हमें मिलेगी y माइनस बी के इक्वल होनी चाहिए, z माइनस सी के इक्वल होनी चाहिए। ये कंडीशन है। उस कंडीशन में हम इस फॉर्मूले को यूज करके, ठीक है, इस मेथड को यूज करके लीस्ट नंबर को फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसको काफी अच्छे से समझने के लिए एग्जाम्पल हम लेते हैं। Find the least number which when divided by 24, 32 and 36 leaves the remainders 19, 27 and 31 respectively. तो लीस्ट नंबर हमें फाइंड आउट करना है जिसको डिवाइड किया गया है 24, 32, 36 से। 24 से डिवाइड करने पर 19 रिमाइंडर बचा है, 32 से डिवाइड करने पर 27 रिमाइंडर बचा है, 36 से डिवाइड करने पर 31 रिमाइंडर बचा है। तो किस तरह से हम फाइंड आउट करेंगे, LCM हमें फाइंड आउट करना है पहले 24, 32 और 36 का, उसमें से हम माइनस करेंगे k, और k क्या है, k होगा x माइनस ए, ठीक है, y माइनस बी equals to z minus c, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली में x जो है 24 है, y 32 और z जो है 36 है। A की मैं बात करूं तो 19 है, b 27 और c जो है वो क्या है 31 है, ठीक है। तो पहले तो कंडीशन हम चेक कर लेते हैं k जो है इक्वल यहाँ पर हमें मिलता है या फिर नहीं। तो x माइनस ए हम करें, 24 माइनस 19 हम करें तो वैल्यू क्या मिल जाएगी हमें 5, ठीक है। और y माइनस बी हम करें तो वैल्यू हमें क्या मिलेगी 32 माइनस 27, यहाँ पर भी 5। और अगर z माइनस सी हम करें दैट मीन्स 36 माइनस 31, तब भी हमें 5 मिलेगा, ठीक है। तो k की जो वैल्यू है वो क्या है 5 है, ठीक है। तो इस मेथड को अप्लाई करके हम उस लिस्ट नंबर को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए LCM क्या हो जाएगा, डिवीजन मेथड हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं, 24, 32, 36। पहले 2 से हम डिवाइड करते हैं, 24 डिवाइड होगा 12 टाइम, 32 डिवाइड होगा 16 टाइम, 36 डिवाइड होगा 18 टाइम। फिर से 2 से हम डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एक तरह से इवन वैल्यूज है, ठीक है। तो 12 जो है डिवाइड होगा 6 टाइम, 16 डिवाइड होगा 8 टाइम, 18 डिवाइड होगा 9 टाइम। 2 से फिर से डिवाइड कर सकते हैं, 6 डिवाइड होगा 3 टाइम, 8 डिवाइड होगा 4 टाइम, 9 डिविजिबल नहीं है 2 से, इस वजह से 9 को हम ऐसे ही लिख देंगे। अब 3 से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर क्या बच जाएगा 1, ठीक है, 1 टाइम डिवाइड होगा, 4 डिवाइड नहीं होगा, 9 डिवाइड होगा 3 टाइम, ठीक है। और आगे हमें सोल्व करने की जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। 4 को 2 इंटू टू हम करें तो 4 हमें मिलेगा, तो 2 टाइम एक तरह से डिवाइड करना हमें पड़ेगा। देन उसके बाद में 3 से हम डिवाइड करें तो पूरा एक तरह से लास्ट में वैल्यूज हमें 1 1 मिल जाएगी, ठीक है। तो एक्चुअली में हमें ए, मल्टीप्लाई किन्हें करना है, इन वैल्यूज़ को और 4 और 3 को, ठीक है। 1 को हम मल्टीप्लाई करें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो LCM हो क्या जाएगा, 2 into two into two into three into three into four, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई हम करें तो LCM हमें मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, 2 into two into two that means eight, three into three nine. तो 8 इंटू नाइन हम करें तो वैल्यू हमें मिलेगी 72। 72 को 4 से मल्टीप्लाई करें तो वैल्यू हो जाएगी 288। अब जबकि LCM हमारे पास में है तीनों ही नंबर्स का, के की वैल्यू हमें पता है, तो लीस्ट नंबर हम फाइंड आउट कर सकते हैं। लीस्ट नंबर जो है क्या हो जाएगा, 288 माइनस 5, 288 minus five that means 283। तो 283 वो छोटे से छोटा नंबर है जिसको डिवाइड हम करें 24, 32, 36 से तो हमें 19, 27 और 31 रिमाइंडर्स मिलेंगे रिस्पेक्टिवली। तो सिंपली जैसा मैंने कहा, फॉर्मेट अगर आप पहचान जाएंगे तो जो भी अप्रोच है उस क्वेश्चन को सोल्व करने का उसे आप अप्लाई कीजिए, आंसर इजीली आपके सामने होगा। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है। पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट आप कीजिएगा ताकि मुझे पता लग सके आपको ये वीडियो कितना पसंद आ रहा है। और अब नेक्स्ट फॉर्मेट देखते हैं, the greatest n digit number which when divided by x, y and z. दो कंडीशंस यहाँ पर दी गई है। फर्स्ट, लीव्स नो रिमाइंडर, ठीक है, वो हमें greatest n digit number find out करना है जिसको किन्हीं तीन वैल्यूज से डिवाइड किया गया, ठीक है, और रिमाइंडर नहीं बचता है। उस केस में हम उस ग्रेटेस्ट एन डिजिट नंबर को किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। N digit greatest number minus R, R क्या है मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर 4 डिजिट नंबर के लिए पूछा गया, किन्हीं तीन वैल्यूज से डिवाइड किया गया, रिमाइंडर नहीं बचा, तो उस केस में हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर एन डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, भाई 4 डिजिट नंबर के लिए बोला गया तो एन डिजिट यानी कि 4 डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, 9999, ठीक है। तो उसमें से हम आर को माइनस करेंगे, आर क्या है अभी हम डिस्कस करेंगे। सेकेंड केस क्या होगा, लीव्स रिमाइंडर के, ठीक है, एक्स वाई और जेड से डिवाइड करने पर रिमाइंडर जो है के हमें मिले, तो उस केस में रिक्वायर्ड नंबर जो है किस तरह से फाइंड आउट हम करेंगे, n digit greatest number minus R, जो भी वैल्यू मिलेगी उसमें हम के को ऐड कर देंगे तो रिक्वायर्ड नंबर हमें मिल जाएगा। अब देखिए आर क्या है, where R is the remainder obtained when n digit greatest number is divided by the LCM of x, y and z, ठीक है, x, y और z का जो LCM होगा उससे हम n digit ग्रेटेस्ट नंबर को डिवाइड करेंगे। 4 डिजिट के लिए बोला गया है तो 9999 को हम डिवाइड करेंगे किनके LCM से, x, y और z के LCM से, जो भी रिमाइंडर हमें मिल जाएगा वो क्या होगा, r होगा। तो एक एग्जांपल से इसको और अच्छे से हम समझते हैं। क्या दिया हुआ है, find the largest possible number of 5 digits which is exactly divisible by 32, 36 and 40। तो 5 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जो कि एग्जैक्टली डिवाइड हो जाए 32, 36 और 40 से। यानी कि फर्स्ट केस है जिसमें रिमाइंडर जो है हमें कुछ नहीं मिलेगा, उस केस में जो रिक्वायर्ड नंबर होगा वो क्या होगा भाई, एन डिजिट का जो ग्रेटेस्ट नंबर होगा, डेट मीन्स यहाँ पर 5 डिजिट के लिए बोला गया है, 5 डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, 99,999। ठीक है, ये 5 डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर है, इसमें से हम आर को माइनस करेंगे तो हमें वो लार्जेस्ट पॉसिबल नंबर मिल जाएगा 5 डिजिट का, जो कि इन वैल्यूज से डिवाइड होगा। अब आर क्या होगा, आर कब हमें मिलेगा, जब हम LCM पहले इन वैल्यूज का फाइंड आउट करेंगे और उससे इस वैल्यू को डिवाइड करेंगे, जो भी रिमाइंडर हमें मिलेगा वो आर की वैल्यू होगी। तो LCM हम फाइंड आउट कर लेते हैं 32, 36 और 40 का, और इसके लिए डिवीजन मेथड हम यूज कर सकते हैं 32, 36 एंड 40। 4 से डिवाइड हम करें तो 32 डिवाइड होगा 8 टाइम, 36 डिवाइड होगा 9 टाइम, 40 डिवाइड होगा 10 टाइम। फिर से 4 से डिवाइड कर सकते हैं, 8 डिवाइड होगा 2 टाइम, 9 और 10 डिविजिबल नहीं है तो एज इट इज़ हम इनको लिख देंगे। 2 से डिवाइड करने पर 2 डिवाइड होगा 1 टाइम, 9 डिविजिबल नहीं है एज इट इज़ हम लिख देंगे, और 10 जो है डिवाइड होगा 5 टाइम। तो LCM क्या हो जाएगा, 4 into 4 into 2 into 9 into 5। 4 into 4 16, 16 into 2 32, 32 को 5 से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो 160 हमें मिलेगा, और 160 को 9 से हमें मल्टीप्लाई करना है तो 16 इंटू 9 144 होता है। 160 इंटू 9 कितना हो जाएगा, 1440। तो इनका LCM जो है वो कितना हमें मिल गया, 1440। अब LCM हमें मिल चुका है तो आर की वैल्यू को हम फाइंड आउट कर लेते हैं। आर किस तरह से हमें मिलेगा, जो एन डिजिट का लार्जेस्ट नंबर है, ग्रेटेस्ट नंबर है, उसको डिवाइड हम करेंगे LCM से, इन तीनों ही वैल्यूज की LCM से जो रिमाइंडर होगा वो आर की वैल्यू होगी। तो डिवाइड हम करते हैं 19,999 को 1440 से, तो ये लगभग डिवाइड होगा 6 टाइम, वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 8640। ठीक है, तो सब्ट्रैक्ट करते हैं 9 5 3 और 1। ठीक है, ये जो वैल्यू है 1440 से छोटी है तो यहाँ पर हम 9 को लेंगे, और 13,599 लगभग डिवाइड होगा 1440 से 9 टाइम, वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 12,960। तो देखिए सब्ट्रैक्ट करने पर यहाँ पर बचता क्या है, 9 3 15 माइनस 9 डेट मीन्स 6। ठीक है, तो रिमाइंडर जो है वो कितना मिला है हमें 639, और ये आर की वैल्यू है। आर कितना हो गया 639। तो जो रिक्वायर्ड नंबर हमसे बोला गया है वो कितना हो जाएगा, 99,999 माइनस 639। तो इसको सब्ट्रैक्ट करने पर वैल्यू हमें मिल जाएगी 99,360, ठीक है। और 99,360 वो लार्जेस्ट नंबर है, 5 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर है जो 32, 36 और 40 से एग्जैक्टली डिविजिबल है। और अब नेक्स्ट फॉर्मेट डिस्कस करते हैं। The smallest n digit number which when divided by x, y and z leaves no remainder, ठीक है। फर्स्ट केस है जिसमें हमें कोई भी स्मॉलेस्ट एन डिजिट नंबर होगा उसको डिवाइड किया गया है किन्हीं तीन नंबर से, तो रिमाइंडर जो है ज़ीरो मिला, डेट मीन्स कोई भी रिमाइंडर नहीं निकला। उस केस में जो रिक्वायर्ड नंबर है उसको हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, n digit smallest number plus L minus R. L क्या है, आर क्या है, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। सेकंड केस क्या है, रिमाइंडर जो है के हमें मिले, ठीक है, वो जो भी स्मॉलेस्ट एन डिजिट नंबर है उसको डिवाइड किया गया है किन्हीं तीन नंबर से, और डिवाइड करने पर हमें रिमाइंडर जो है के मिले, तो रिक्वायर्ड नंबर जो है वो क्या होगा, n digit smallest number plus L minus R plus जो भी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी उसमें हमें के को ऐड कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आर क्या है, R is the remainder obtained when n digit smallest number is divided by LCM of x y and z. L क्या है, L is the LCM of x y and z. तो आर क्या होगा, जैसा प्रीवियस केस में था, बट वहां पर हम एन डिजिट लार्जेस्ट नंबर को ले रहे थे, यहाँ पर एन डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर को डिवाइड करना है LCM से, ठीक है। तो जो भी वैल्यू आएगी वो आर हो जाएगी, एल है LCM एक्स वाई और जेड का, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर 4 डिजिट नंबर के लिए बोला गया है, तो यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, स्मॉलेस्ट नंबर के लिए बोला गया है तो 4 डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा, 1000 होगा, ठीक है। ये 4 डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर है। अगर लार्जेस्ट नंबर के लिए बोला जाता तो 4 डिजिट लार्जेस्ट नंबर क्या होता, 9999। तो कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर स्मॉलेस्ट एन डिजिट नंबर के लिए बोला गया है, तो इस केस में हमें जो भी रिक्वायर्ड नंबर है वो फाइंड आउट करने के लिए एन डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर ही लेना पड़ेगा, ठीक है, जो भी फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं उसमें, और उसमें ऐड करना है एल माइनस आर, किस केस में, जब रिमाइंडर हमें ना मिले, और रिमाइंडर अगर हमें मिलता है के, तो उस केस में स्मॉलेस्ट नंबर में हमें ऐड करना है एल माइनस आर और उसके साथ में जो भी रिमाइंडर हमें मिला है उसको। तो इस फॉर्मेट पर बेस्ड एक एग्जांपल हम डिस्कस करते हैं। Find the least possible 5 digit number which when divided by 10, 12, 16 and 18 leaves remainder 27. तो 5 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिसको 10, 12, 16 और 18 से डिवाइड करने पर 27 हमें रिमाइंडर मिले।
अब इस तरह के क्वेश्चंस को स्टूडेंट्स एक अलग लॉजिक यूज करके सॉल्व करते हैं जो कि गलत होगा। देखिए कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, यहाँ पर टेन दिया हुआ है, वैल्यू टेन दिया हुआ है, तो जो भी फाइव डिजिट नंबर होगा स्मॉलेस्ट उसको टेन से डिवाइड करने पर ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर हमें मिलना चाहिए, ठीक है। अब फाइव डिजिट जो स्मॉलेस्ट नंबर है वो क्या है, टेन थाउजेंड है, ठीक है, ये टेन से एग्जैक्टली डिविजिबल है, लेकिन मैं इस नंबर को चेंज कर दूं और ट्वेंटी सेवन से बढ़ा दूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा टेन थाउजेंड ट्वेंटी सेवन, जो कि टेन से डिवाइड होने पर रिमाइंडर हमें देगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो इस वैल्यू को स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन के लिए आंसर मान लेते हैं क्योंकि टेन से डिवाइड करने पर ट्वेंटी सेवन हमें रिमाइंडर मिल रहा है। लेकिन ये तरीका बिल्कुल गलत होगा क्योंकि कॉन्सेप्ट ये है जो भी नंबर हमें निकालना है, फाइंड आउट करना है, वो टेन से डिवाइड करने पर भी ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर दे, ट्वेल्व से डिवाइड करने पर भी ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर दे, सिक्सटीन से डिवाइड करने पर भी ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर दे और एटीन से डिवाइड करने पर भी ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर दे। अब ये जो वैल्यू है टेन से डिवाइड करने पर ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर देगा, बिल्कुल सही बात है, और फाइव डिजिट नंबर भी है, बट ट्वेल्व से डिवाइड हम करेंगे तो ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर हमें नहीं मिलेगा, ना ही सिक्सटीन से और एटीन से, ठीक है। तो ये वो नंबर नहीं है जिसके लिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस केस में हम जो रिक्वायर्ड नंबर है उसको किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। रिक्वायर्ड नंबर क्या होगा, एन डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर, तो फाइव डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, टेन थाउजेंड है। उसमें हमें ऐड करना है एल माइनस आर। एल क्या है, LCM ऑफ गिवन नंबर्स, जो भी नंबर्स जिनसे डिवाइड किया गया है उन नंबर्स का LCM। आर क्या है, जो भी स्मॉलेस्ट एन डिजिट नंबर है, जैसे यहाँ पर फाइव डिजिट नंबर के लिए बोला गया है तो टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड को जो भी LCM आएगा उन वैल्यूज़ के लिए उस LCM से डिवाइड करना है, जो भी वैल्यू रिमाइंडर में बचेगी वो आर की वैल्यू होगी, ठीक है। और इसमें हमें के को ऐड करना है क्योंकि रिमाइंडर जो है ट्वेंटी सेवन यहाँ पर बच रहा है, अगर रिमाइंडर नहीं बच रहा होता तो यहाँ पर हम के को ऐड नहीं करते। तो LCM हम फाइंड आउट कर लेते हैं टेन, ट्वेल्व, सिक्सटीन और एटीन का। टू से मैं डिवाइड करता हूँ, टेन डिवाइड होगा फाइव टाइम, ट्वेल्व डिवाइड होगा सिक्स टाइम, सिक्सटीन डिवाइड होगा एट टाइम और एटीन डिवाइड होगा नाइन टाइम। यहाँ पर मैं फिर से टू से डिवाइड कर सकता हूँ, फाइव डिविजिबल नहीं है, एज इट इज़ हम लिख देंगे, सिक्स डिवाइड होगा थ्री टाइम, एट डिवाइड होगा फोर टाइम, नाइन डिविजिबल नहीं, ठीक है। अब इसको हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं, फाइव डिविजिबल नहीं है, थ्री डिवाइड होगा वन टाइम, फोर डिविजिबल नहीं है तो फोर एज इट इज़ हम लिख देंगे, नाइन डिवाइड होगा थ्री टाइम। तो LCM यहाँ पर हो क्या जाएगा, Two into two into three into three into four into five. तो देखिए मल्टीप्लाई करने पर क्या मिल जाएगी वैल्यू, फाइव इंटू टू टेन होता है, ठीक है, two into three six, six into three eighteen, eighteen into four seventy two, seventy two into ten कितना हो जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। अब जबकि एल हमें मिल चुका है तो आर फाइंड आउट कर लेते हैं। आर को फाइंड आउट करने के लिए क्या करना है, हमें टेन थाउजेंड को डिवाइड करना है सेवन ट्वेंटी से, ठीक है। तो ये फर्स्ट टाइम लगभग डिवाइड होगा वन टाइम, तो वैल्यू क्या जाएगी सेवन ट्वेंटी। तो वन थाउजेंड में से सेवन ट्वेंटी हम माइनस करते हैं तो वैल्यू हमें मिलेगी टू एट्टी, ठीक है। एक और जीरो हम यहाँ से लेते हैं, तो सेवन ट्वेंटी से डिवाइड हमें करना है टू थाउजेंड एट हंड्रेड को, लगभग डिवाइड होगा थ्री टाइम, वैल्यू क्या आ जाएगी टू थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी। तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट हम करते हैं तो वैल्यू हमें मिलेगी ten minus six that means four, seven minus one six. तो यहाँ पर रिमाइंडर जो है वो हमें क्या मिला है सिक्स फोर्टी, और ये आर की वैल्यू है। और रिक्वायर्ड नंबर को फाइंड आउट करने के लिए जो जो वैल्यूज हमें चाहिए थी वो सब हमारे पास में है। एल सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, आर सिक्स हंड्रेड फोर्टी और के क्या है ट्वेंटी सेवन है। तो रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा ten thousand plus L minus R, L minus R that means seven twenty minus six forty और ऐड कितना करना है हमें ट्वेंटी सेवन ऐड करना है। तो ten thousand plus seven twenty minus six forty कितना हो जाएगा एट्टी, और ट्वेंटी सेवन हमें ऐड करना है तो वैल्यू कितनी हो जाएगी टोटल टेन थाउजेंड वन हंड्रेड सेवन। तो ये जो नंबर है ten thousand one hundred seven five digit का स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको टेन, ट्वेल्व, सिक्सटीन और एटीन से डिवाइड करने पर हमें हर केस में ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर मिलेगा। और फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करना ना भूलें। जिन व्यूवर्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर ले। अब कुछ क्वेश्चंस हम इन फॉर्मेट पर बेस देखते हैं। First question, what is the least number which is exactly divisible by eight, nine, twelve, fifteen and eighteen is also a perfect square. तो एक स्मॉल नंबर हमको फाइंड आउट करना है जो कि एग्जैक्टली डिवाइड हो जाए एट, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन और एटीन से, साथ ही एक परफेक्ट स्क्वायर भी हो, ठीक है। अब इन नंबर से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाए इसका मतलब इन नंबर्स का एक कॉमन मल्टीपल, ठीक है, जो भी कॉमन मल्टीपल है उसको हमको फाइंड आउट करना है। बट कंडीशन दी गई है लिस्ट, that means LCM हमें इन नंबर्स का फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो LCM क्या हो जाएगा एट, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन और एटीन का डिवीजन मेथड हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए क्या होगा एट, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन।
टू से हम डिवाइड करें, एट डिवाइड होगा four time, nine as it is हम लिखेंगे, ट्वेल्व डिवाइड होगा six time, fifteen as it is हम लिखेंगे, एटीन डिवाइड होगा नाइन टाइम। ठीक है, फिर से टू से हम डिवाइड कर सकते हैं, फोर डिवाइड होगा two time, nine as it is हम लिखेंगे, सिक्स डिवाइड होगा three time, fifteen as it is हम लिखेंगे और नाइन भी एज इट इज़ हम लिखेंगे क्योंकि टू से डिविजिबल नहीं है। अब थ्री से हम डिवाइड करें तो टू एज इट इज़ हम लिखेंगे, नाइन डिवाइड होगा थ्री टाइम, थ्री डिवाइड होगा वन टाइम, फिफ्टीन डिवाइड होगा फाइव टाइम, नाइन डिवाइड होगा थ्री टाइम। फिर से थ्री से हम डिवाइड करें तो टू, थ्री डिवाइड होगा वन टाइम, वन यहाँ पर आ चुका, फाइव भी डिविजिबल नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर फाइव ही आएगा और थ्री डिवाइड होगा वन टाइम। तो LCM जो है वो क्या हो जाएगा, two into two into three into three into two into five. तो इनको मल्टीप्लाई हम करें तो वैल्यू क्या आ जाएगी, two into two four, three into three nine, ठीक है, और टू इंटू फाइव टेन होता है, तो nine into ten ninety, ninety into four कितना हो जाएगा, थ्री सिक्सटी। अब इन वैल्यूज़ का LCM तो हमें मिल चुका जो कि कितना है, थ्री सिक्सटी है, बट यहाँ पर सिर्फ हमें LCM फाइंड आउट नहीं करना है, हमें ये भी देखना है कि वो जो नंबर होगा वो परफेक्ट स्क्वायर हो। तो क्या थ्री सिक्सटी एक परफेक्ट स्क्वायर है? नहीं है, ठीक है। तो परफेक्ट स्क्वायर में चेंज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप देखिए टू इंटू टू, एक तरह से हम कहें परफेक्ट स्क्वायर होने के लिए दो वैल्यूज सेम होनी चाहिए, ठीक है। थ्री इंटू थ्री यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर टू इंटू फाइव लास्ट में बचा हुआ है और परफेक्ट स्क्वायर में बदलने के लिए हमें टू इंटू फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तब क्या हो जाएगा, टू इंटू टू एक और हो जाएगा और फाइव इंटू फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो एक्चुअली में हमें इंटू किससे करना है, मल्टीप्लाई किससे करना है, टेन से, टू इंटू फाइव से। तो इस वैल्यू को जब हम टेन से इंटू करेंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। और ये ऐसी वैल्यू है जो एग्जैक्टली डिविजिबल होगी एट, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन और एटीन से, क्योंकि ये मल्टीपल है थ्री सिक्सटी का, ठीक है, और थ्री सिक्सटी LCM है इन वैल्यूज़ का और परफेक्ट स्क्वायर भी है। तो हमारा जो आंसर होगा वो ऑप्शन फर्स्ट होगा थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए HCF और LCM का, तो इजीली आप आंसर्स को फाइंड आउट कर पाओगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two, find the greatest number of three digits which when divided by six, nine, twelve leaves three as remainder in each case. तो थ्री डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिसको सिक्स, नाइन और ट्वेल्व से डिवाइड करने पर थ्री हमें रिमाइंडर के रूप में मिले हर एक केस में। तो वो नंबर क्या होगा, उस नंबर को फाइंड आउट करने के लिए हमने फॉर्मूला देखा हुआ है। जब रिमाइंडर के बचे, ठीक है, वो केस हमने देखा हुआ है। तो उसमें क्या होगा, n digit greatest number minus r plus k. तो एन डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर, यहाँ पर 3 डिजिट की बात हो रही है तो 3 डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, 999। इसमें से हमें आर माइनस करना है और रिमाइंडर जो बचा हुआ है उसको ऐड करना है। आर क्या होगा, LCM हम फाइंड आउट करेंगे 6, 9 और 12 का, जो भी LCM आएगा उससे 999 को डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जो बच जाएगा वो आर की वैल्यू होगी, ठीक है। तो पहले हम LCM फाइंड आउट कर लेते हैं इन वैल्यूज़ का, 6, 9 और 12 का। 2 से डिवाइड करने पर क्या होगा, देखिए 6 डिवाइड होगा 3 टाइम, 9 डिवाइड नहीं होगा, 12 डिवाइड होगा 6 टाइम। 3 से डिवाइड हम करें, 3 डिवाइड होगा 1 टाइम, 9 डिवाइड होगा 3 टाइम और 6 डिवाइड होगा 2 टाइम। तो LCM हो कितना जाएगा, 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3, ठीक है, 4 इंटू 9 डेट मीन्स 36। और अब इससे आर की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेते हैं। 999 को डिवाइड हमें करना है 36 से, तो लगभग 2 टाइम डिवाइड हम करें तो वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 72, रिमेन कितना रह जाएगा 27 और 9 यहाँ पर हम लिखेंगे। वैल्यू कितनी हो जाएगी 279। तो ये लगभग डिवाइड होगी 7 टाइम, 36 इंटू 7 जो है कितना होता है 252। तो यहाँ पर रिमेन रह जाएगा 27 और ये आर की वैल्यू होगी। और अब हम रिक्वायर्ड नंबर जो है फाइंड आउट कर सकते हैं, 999 माइनस 27 प्लस जो भी रिमाइंडर बचा हुआ है हर एक केस में वो क्या है, 3 है। तो यहाँ पर 999 माइनस 27 हम करते हैं तो वैल्यू कितनी हो जाएगी 972, ठीक है, 972 plus 3 that means 975। Required number क्या है 975। तो कौन सा ऑप्शन राइट है यहाँ पर, ऑप्शन फर्स्ट। तो क्वेश्चन में दिए हुए फॉर्मेट को अगर आप पहचान जाते हैं तो उसके अकॉर्डिंग जो भी अप्रोच आपका रहेगा उसको सोल्व करने का, उसको यूज कीजिए, इजीली आप आंसर को फाइंड आउट कर पाएंगे। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। The least number which when divided by 12, 16 and 18 leaves 5 as remainder in each case, find the number. तो वो लीस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिसको 12, 16 और 18 से डिवाइड करने पर हमें 5 मिले एज ए रिमाइंडर हर एक केस में। तो इस तरह के फॉर्मेट में लीस्ट नंबर को हमें फाइंड आउट करना है, तो वो रिक्वायर्ड नंबर हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, LCM ऑफ 12, 16 और 18 जो भी आएगा उसमें हम 5 ऐड कर देंगे तो वो लीस्ट नंबर जो है हमें मिल जाएगा। तो LCM हम फाइंड आउट कर लेते हैं 12, 16 और 18 का। 2 से डिवाइड करने पर 12 डिवाइड होगा 6 टाइम, 16 डिवाइड होगा 8 टाइम, 18 डिवाइड होगा 9 टाइम। 3 से हम डिवाइड करें तो 6 डिवाइड होगा 2 टाइम, 8 डिविजिबल नहीं है, 9 डिवाइड होगा 3 टाइम।
फिर से टू से हम डिवाइड करें तो टू डिवाइड होगा वन टाइम, एट डिवाइड होगा फोर टाइम और थ्री एज इट इज़ हम लिख देंगे। तो LCM यहाँ पर कितना आ जाएगा, two into three into two into four into three. तो two into three six, six into two twelve, four into three twelve, twelve into twelve that means one forty four. अब रिक्वायर्ड नंबर जो है क्या हो जाएगा, one forty four plus five that means one forty nine, ठीक है, वन हंड्रेड फोर्टी नाइन। कौन सा ऑप्शन राइट होगा यहाँ पर, ऑप्शन थर्ड। तो इजी है क्वेश्चंस, बस फॉर्मेट आपको पहचानना है और सॉल्व करना है। अब question number four, what is the greatest four digit number which when divided by ten, fifteen, twenty one and twenty eight leaves remainders four, nine, fifteen and twenty two respectively. तो यहाँ पर फोर डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिसको टेन से डिवाइड करने पर फोर रिमाइंडर हमें मिले, फिफ्टीन से डिवाइड करने पर नाइन रिमाइंडर मिले, ट्वेंटी वन से डिवाइड करने पर फिफ्टीन रिमाइंडर मिले और ट्वेंटी एट से डिवाइड करने पर ट्वेंटी टू रिमाइंडर मिले। तो इस तरह का कोई फॉर्मेट हमने प्रीवियस देखा नहीं है, तो ये दो फॉर्मेट फॉर्मेट को मिक्स करके एक तरह से क्वेश्चन बनाया गया है और दो फॉर्मेट को आ, उनके मेथड्स को हमें मिक्स करना पड़ेगा इसके आंसर को फाइंड आउट करने के लिए। तो यहाँ पर रिक्वायर्ड नंबर जो है वो क्या हो जाएगा, four digit greatest number, four digit greatest number क्या होगा, nine thousand nine hundred ninety nine. उसमें से हमें आर को माइनस करना है। आर क्या होगा, इन नंबर्स का LCM हम फाइंड आउट करेंगे, उस LCM से nine thousand nine hundred ninety nine को डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर जो भी होगा वो आर होगा और इस वैल्यू में से हम के को माइनस करेंगे। अब के क्या होगा, यहाँ पर के हमने देखा था x माइनस ए, अलग अलग केस में अलग अलग रिमाइंडर मिल रहे हैं, ठीक है। तो के क्या होगा, x माइनस ए या फिर y माइनस बी या फिर z माइनस सी, आगे जो भी वैल्यू आएगी वो सब कुछ सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पहले ये कंडीशन हम चेक कर लेते हैं, ten minus four six, fifteen minus nine six, twenty one minus fifteen six, twenty eight minus twenty two six, ठीक है। तो हर एक कंडीशन में के की वैल्यू हमें सिक्स मिल रही है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले का यूज करके हम ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर हम फाइंड आउट कर सकते हैं, जिसको ten, fifteen, twenty one, twenty eight से डिवाइड करने पर हमें रिमाइंडर फोर, नाइन, फिफ्टीन, twenty two respectively मिले। तो LCM फाइंड आउट कर लेते हैं हम टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट का। टू से हम डिवाइड करेंगे, टेन डिवाइड होगा फाइव टाइम, फिफ्टीन डिविजिबल नहीं है, ट्वेंटी वन डिविजिबल नहीं है, ट्वेंटी एट डिवाइड होगा फोर्टीन टाइम।
अब हम डिवाइड कर सकते हैं थ्री से, ठीक है। तो फाइव डिविजिबल नहीं है, फिफ्टीन डिवाइड होगा फाइव टाइम, ट्वेंटी वन डिवाइड होगा सेवन टाइम, और फोर्टीन जो है डिविजिबल नहीं है, इस वजह से फोर्टीन एज इट इज़ हम लिख देंगे। फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव डिवाइड होगा वन टाइम, फाइव डिवाइड होगा वन टाइम, सेवन डिविजिबल नहीं है, फोर्टीन डिविजिबल नहीं है। अब सेवन से हम डिवाइड करें तो यहाँ पर तो वन वन आ चुका, सेवन डिवाइड होगा वन टाइम, फोर्टीन डिवाइड होगा टू टाइम। तो LCM क्या हो जाएगा, two into two into three into five into seven. तो five into two ten, two into three six, six into seven forty two, forty two into ten four twenty हो जाएगा। तो LCM हमें क्या मिला है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी। तो आर की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेते हैं। Nine thousand nine hundred ninety nine को डिवाइड करना है हमें फोर ट्वेंटी से, तो लगभग टू टाइम डिवाइड होगा। वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगी, एट फोर्टी। तो यहाँ पर नाइन फाइव और वन रिमेन रह जाएगा। नाइन को हम लेंगे और ये लगभग डिवाइड होगा थ्री टाइम, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई, four twenty into three that means twelve hundred sixty. Remain कितना रह जाएगा, nine three five minus two that means three. तो रिमेन कितना रह गया यहाँ पर थ्री हंड्रेड थर्टी नाइन, जो कि आर की वैल्यू है। रिक्वायर्ड नंबर हम फाइंड आउट कर सकते हैं, आर और के की वैल्यू हमारे पास में है। तो nine thousand nine hundred ninety nine minus three hundred thirty nine minus six, three hundred thirty nine minus six that means three hundred forty five. Nine thousand nine hundred ninety nine में से थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव हम माइनस करते हैं तो वैल्यू हमारे पास में आ जाएगी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड fifty four. तो कौन सा ऑप्शन राइट है यहाँ पर, ऑप्शन फर्स्ट। तो यहाँ पर ये एक ऐसा क्वेश्चन था जिसका एग्जैक्टली फॉर्मेट हमने नहीं देखा था। दो फॉर्मेट को मिक्स करके हमने इस क्वेश्चन को सोल्व किया है, क्योंकि रिमाइंडर जो हैं वो अलग-अलग हैं हर एक कंडीशन में, और हमने जो फॉर्मेट देखा था उसमें रिमाइंडर जो है सेम मिल रहा था हमें। तो हमने क्या किया था, nine thousand nine hundred ninety nine that means n digit greatest number minus R, और उसमें जो भी वैल्यू थी उसमें के को ऐड करना था, बट यहाँ पर कंडीशन अलग थी, इस वजह से हमने अलग फॉर्मूले को यूज किया है। तो आप फॉर्मेट को पहचान कर इजीली क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें ताकि मुझे पता लग सके आपको ये वीडियो कितना पसंद आ रहा है। जिन व्यूवर्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी नया वीडियो जब हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।